Hello everyone, welcome to Genesis Digital. मैं हूं doctor Abhinav Panwar, Gold Medalist Indian National Biology Olympiad 2015। तो इससे लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि अगर आप NEET 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो एक करेक्ट स्ट्रेटजी होना कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपके पास एक करेक्ट अप्रोच होनी चाहिए, एक करेक्ट गाइडेड पाथ होना चाहिए जिससे कि आप अपनी सिलेक्शन को श्योर कर सको, है ना। तो उसी से रिलेटेड जो हमारी वीकली वीडियो सीरीज है वो बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाली है। इवन उसके लिए जो शेड्यूल्स हैं तीनों सब्जेक्ट्स के, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल चुका हूं ऑलरेडी। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो अभी जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करो और ज्वाइन करो। जो क्विजेज हैं इवन वो भी कंडक्ट डेली करवाई जा रही हैं, बहुत सारे बच्चे उसको अच्छे से कर रहे हैं। तो आप भी जरूर क्विज में पार्टिसिपेट करना, जिससे आपको फीडबैक मिलता रहे कि आप किस लेवल पे स्टैंड कर रहे हो। ठीक है, चलो यार, ये सारी बातें तो मैं पिछली तीन चार वीडियो से बोल ही रहा हूं कि सात महीने हैं, मेहनत की ज़रूरत है, करेक्ट गाइडेंस की ज़रूरत है, अप्रोच की ज़रूरत है। पर ऐसा क्यों? आपको शायद ना पता हो, but drop year under normal circumstances भी बहुत ज़्यादा प्रेशर दे देता है बच्चों को। क्यों? क्योंकि दो साल का सिलेबस तीनों सब्जेक्ट्स का एक ही साल में करना बहुत बड़ी चीज़ होती है, है ना। बच्चे बहुत ज़्यादा प्रेशर ले जाते हैं। आपको सेम चीज़ सिर्फ सात महीने में करनी है, तो आप सोच सकते हो कि आपके लिए तो ये डबल मुश्किल होने वाला है, है ना। सात महीने में दो साल का सिलेबस करना है तीन सब्जेक्ट्स का, कितनी बड़ी चीज़ है। तो उसके लिए आपको तीनों सब्जेक्ट्स के कुछ ऐसे टॉपिक्स के बारे में पता होना चाहिए जो हाईली इंपॉर्टेंट हैं। कुछ ऐसे टॉपिक्स होंगे जो ठीक ठाक हैं, आप करोगे तो अच्छी बात है। कुछ ऐसे टॉपिक्स होंगे जिनको आप इग्नोर कर सकते हो, मतलब पूरा इग्नोर नहीं करना है, बट आप थोड़ा कम टाइम दे सकते हो। इसको हम बोलते हैं स्मार्ट स्टडी। हार्ड वर्क अपनी जगह है, बिल्कुल चाहिए, हार्ड वर्क के बिना कुछ नहीं है, बट हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी चाहिए। स्मार्ट वर्क आपको करना पड़ेगा अगले सात महीने में, तभी जाके आप सिलेक्शन ले पाओगे। एक एग्जांपल देता हूं। आपने नोटिस किया होगा कि जब आप इलेवेंथ में जाते हो, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स में या बहुत सारी जगह क्या होता है, एनिमल किंगडम से जूलॉजी की स्टार्टिंग होती है। एनिमल किंगडम इतना बड़ा चैप्टर है, किसी इंस्टीट्यूट में एक महीने चलेगा, किसी में डेढ़ महीने, किसी में दो महीने। एनिमल किंगडम बहुत डिटेल में कराया जाता है, है ना। अल्टीमेटली NEET एग्जाम में दो, तीन या चार क्वेश्चन आते हैं एनिमल किंगडम से, वो भी स्ट्रेट आउट ऑफ एनसीईआरटी। और उसी टाइम पे एक से डेढ़ महीने में आप पूरी ह्यूमन फिजियोलॉजी कर सकते हो। ह्यूमन फिजियोलॉजी के हर एक चैप्टर से दो या तीन क्वेश्चन आते हैं, तो आप सेम टाइम में या तो अपने तीन क्वेश्चन पक्के कर सकते हो, या पंद्रह क्वेश्चन पक्के कर सकते हो, बीस क्वेश्चन पक्के कर सकते हो। डिफरेंस समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? आपको ये चीज पे ध्यान देना होगा कि कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको सबसे पहले करने हैं।
इसी चीज को ध्यान में रख के मैंने अपना शेड्यूल बनाया है। अगर आप ध्यान से शेड्यूल को देखोगे तो जो जूलॉजी की स्टार्टिंग है वो ह्यूमन फिजियोलॉजी से ही हुई है, है ना। तो वो शेड्यूल बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद ही मैंने बनाया है, जिससे आपके लिए बेस्ट बेनिफिशियल हो। तो आप ट्राई करो, आप उसको जितना फॉलो कर सकते हो उतना फॉलो करो, और उसके क्वेश्चंस, क्विजेज और टेस्ट जो भी होंगे वो आपको जरूर देने हैं। चाहे आप उसको पूरा फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, बट आपको टेस्ट जरूर देना है, जिससे आपको फीडबैक मिलता रहे कि आप कहां पे स्टैंड कर रहे हो और क्या आपको अपनी अप्रोच बदलने में जरूरत है क्या। ठीक है, तो Biology की थोड़ी सी और बात कर लेते हैं इस वीडियो में। Similar videos physics and chemistry की भी बहुत ही जल्द चैनल पर आने वाली है, तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी करो यार, और बेल आइकन को दबाना मत भूलना ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो Biology की बात बता रहा था मैं आपको। फर्स्ट पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया कि आपको ध्यान रखना है कौन से टॉपिक्स बहुत जरूरी हैं, कौन से टॉपिक्स हैं जो थोड़े कम जरूरी हैं। इसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है कि आपको अपना सोर्स मटेरियल सिर्फ एनसीईआरटी रखना है। अगर आप लास्ट 2 3 4 साल के पेपर उठा के देखोगे, आप देखोगे 95% से भी ज्यादा पेपर स्ट्रेट एनसीईआरटी से पूछा गया है। तो आप पहले अपना 95% मेक श्योर करो कि आप उसको अच्छे से कर रहे हो, उसके बाद ही 5% के पीछे जाना। ठीक है, तो आपको एनसीईआरटी प्राइमरी सोर्स रखना है। फिर आपको क्या ध्यान देना है, आपको 720 मार्क्स का जो भी आप टेस्ट अटेम्प्ट करोगे उसमें Biology आपको 40 टू 45 मिनट्स में खत्म करने का टारगेट बनाना है। क्यों? एक तो यार बहुत बड़ी मेंटल गेम है, आप समझो इस बात को। 180 क्वेश्चंस हैं, जिसमें से 90 क्वेश्चंस Biology के हैं। अब आप सोचो, आप NEET 2022 में बैठे हो, आपने पेपर स्टार्ट किया, 40 मिनट बाद आपका आधा पेपर हो गया। 720 में से 360 मार्क्स आपने 40 मिनट में अटेम्प्ट कर दिए। कितना बड़ा कॉन्फिडेंस आएगा, कितना अच्छा लगेगा आपको। और आपके पास 2 से 2.5 घंटे हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री सॉल्व करने के। ठीक है, तो इस चीज के लिए आपको क्या करना है, आपको Biology आधे घंटे या 40 मिनट 45 मिनट्स में खत्म कर देनी है। तो अभी से प्रैक्टिस करो, जब Biology क्वेश्चन कर रहे हो एक टाइमर लगा के रखो, आप एक मिनट में 1.5 से 2 क्वेश्चंस सॉल्व कर रहे हो अगर, तो आपका पेस नियर अबाउट ठीक है। ठीक है, इसके अलावा एक और बात जो मैं आपको बोलूंगा कि आपको ध्यान रखनी है, वो आपको रखनी है कि जो क्वेश्चंस का मटेरियल है ना वो बहुत अच्छा रखना। क्वेश्चंस एनसीईआरटी बेस्ड या उससे थोड़े से ऊपर ही होने चाहिए, बहुत ज्यादा बाहर का मत करना, बीएससी, एमएससी या एमबीबीएस लेवल के क्वेश्चंस मत करना प्लीज, क्योंकि उसका कोई फायदा नहीं होगा और आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको अच्छे सोर्सेज बताऊं, मैंने क्या पर्सनली यूज किया था और मैं क्या रिकमेंड करता हूं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछो and I will be happy to help you. ठीक है यार, तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। सिमिलर वीडियोस फिजिक्स केमिस्ट्री की कल या परसों में अपलोड कर दी जाएंगी, सो मेक श्योर कि आप उनको जरूर देखें। टेलीग्राम चैनल में बार बार बोल रहा हूँ, ज्वाइन कर लो, वो वीकली वीडियो सीरीज आपके बहुत काम आने वाली है। इस वीडियो को Please like करें, कमेंट करें एंड इसको अच्छे से शेयर करें, ताकि जितने भी NEET aspirants हैं 2022 के लिए वो अपने सिलेक्शन के चांसेस मैक्सिमाइज कर पाएँ। Thank you.